मार खाते हैं पुलिस से, नज़र नहीं आते मीडिया में, वो है नाराज़गी। क्या क्या आएगी अब खबर में वो आप आप तय करेंगे। तो लेकिन ये नीचे के स्तर पर ये संघर्ष तो जारी है। हर नौजवान यही पूछ रहा कि भाई मेरा नौकरी कहाँ है, पहले आप आ जाइए हमारे साथ, पैसे के लालच या आपको पोजीशन के लालच, हम आपको ये बना देंगे वो बना देंगे। अगर वो बात नहीं माने तो आपके ऊपर ईडी सीबीआई, और उस दबाव में भी नहीं आए हुए तो जेल खाना। अगर ये नवासी के बारे में कह रहे हो तो क्या वो इंसान नहीं है वो सोलह सौ पैंतीस।
केंद्र में विपक्ष की आवाज़ और माकपा के महासचिव सीताराम येचुरी सर नागपुर आए हुए हैं, जो अभी-अभी मार्गदर्शन कर रहे थे। उनसे बात करते हैं आखिर 2024 में जो कि भाजपा को रोकने के लिए महागठबंधन की उन्होंने बात कही है, किस तरह की तैयारी। सर, 2024 में जिस तरह से विपक्ष एक महागठबंधन की आपने बात की, किस तरह से रोकने वाले और क्या प्रयास रहने वाले?
देखिए, हर बार देश के अंदर जब चुनाव होती है, कोई भी वैकल्पिक सरकार जब भी बना, अपने इतिहास में चले जाइए आप उन्नीस सौ पचहत्तर से, कोई भी गठबंधन जो वैकल्पिक सरकार बनाया केंद्र में, वो गठबंधन खुद बनी है चुनाव के बाद ही। आपके जनता पार्टी के समय से, इंदिरा गांधी के इमरजेंसी को हराने के बाद, हर समय जो सरकार आई वो गठबंधन बनती है चुनाव के बाद ही। इस बार भी वही होगा 2024 में। जो होगा पहले वो ये है कि हर प्रदेश में जो भाजपा विरोधी जो वोटें हैं उसके अंदर बंटवारा कम से कम हो, इस तरीके से तालमेल जो है वहाँ की पार्टियों के बीच में होगा। जिस तरीके से हाल में तमिलनाडु में हुआ था डीएमके के नेतृत्व में, अगर बिहार में होता तो वो आरजेडी और उनके नेतृत्व में होगी, अगर यूपी में होगा तो वो समाजवादी पार्टी के नेतृत्व में होगी, अगर झारखंड में होगा तो वो हेमंत सोरेन के नेतृत्व में होगी, अगर यहाँ पे महाराष्ट्र में होगा ये आपके आघाड़ी के नेतृत्व में होगी। तो ये इस तरीके से हर प्रदेश में होगा, उसके बाद वो जो है गठबंधन बनेगी केंद्र में।
क्या बातचीत शुरू हो चुकी है?
जी, राज्य राज्यों के स्तर पर बातचीत जारी है और ये ये चलेगा। और हर राज्य के अंदर हम चाहते हैं कि ये इसको आप कंसोलिडेट करिएगा, ये गठबंधन को।
विपक्ष, विपक्ष कहीं न कहीं दिखाई नहीं देता। अगर बात की जाएगी तो विपक्षी आवाज़ भी कहीं न कहीं कमज़ोर होती हुई दिखाई देती है। हाल ही में अगर बात की जाएगी कांग्रेस की, कांग्रेस के जिस तरह से हालात यूपी चुनाव और बाकी अन्य राज्यों में जो हुए, पंजाब में सत्ता गंवानी पड़ी, क्या लगता है कौन नेतृत्व करेगा इन सारी चीज़ों का? और जहाँ पर नेतृत्व का सवाल आएगा तो क्या आप उसकी अगुवाई करेंगे?
नहीं, आप देखिए, विपक्ष नज़र नहीं आ रहा सवाल नहीं, विपक्ष को नज़र आने नहीं दिया जा रहा है, ये मैं कहूँगा। वजह है, आप लोग आप लोग बताइए, आप ही है माध्यम, <laughs> माध्यम तो आप ही है। तो इसलिए इतने बड़े बड़े संघर्ष हो रही है। अब सत्ताईस अट्ठाईस तारीख को पूरे देश भर का मजदूर जो है दो दिन की हड़ताल पे जाएगा।
क्या क्या आएगी अब खबर में वो आप आप तय करेंगे। तो लेकिन ये नीचे के स्तर पर ये संघर्ष तो जारी है। हर नौजवान यही पूछ रहा कि भाई मेरा नौकरी कहाँ है। अगर वो नज़र आएगा या नज़र आने देंगे तो अलग बात है, लेकिन ये तो है, मतलब ये ये हालत जो है, ये मानसिकता लोगों के अंदर है।
मुद्दों से भटक कर राजनीति हो रही है, जहाँ बेरोजगारी का सवाल है, कई सारी निजीकरण का सवाल आता है, वहाँ पर कहीं ना कहीं सत्ताधारी चुप रहते हैं और कहीं ना कहीं विपक्ष भी उसकी आवाज़ नहीं उठा पाता। ऐसे भी सवाल जनता के तरफ से आ रहे, तो इन मुद्दों से भटकती हुई राजनीति आपको हो रही है?
नहीं, मुद्दे हैं, मुद्दों से ध्यान हटाते हुए राजनीति है। राजनीति का आज हालत ये हो गई, वो देश के आम लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी के सवालों से दूर होती जा रही है। भावना, आस्था और आपके जज्बात के आधार पर ये राजनीति चलाई जा रही है। ये इसके चलते हुए ना देश ना देश के लोग, उनके उनका कोई भलाई है। और और जल्द ही देश भी समझ जाएगा और लोग भी समझ जाएंगे।
केंद्रीय जांच एजेंसी के नाम पर कहीं ना कहीं गुमराह किया जा रहा है, डराया जा रहा है, ऐसा भी आरोप सत्ताधारी पर हो रहा है। आप कितने सहमत हैं?
ये आरोप नहीं है, ये वास्तविकता है, ये वास्तविकता है। और उनके जो है तीन स्टेज का जो है पॉलिसी है। पहले आप आ जाइए हमारे साथ, पैसे के लालच या आपको पोजीशन के लालच, हम आपको ये बना देंगे वो बना देंगे। अगर वो बात नहीं माने तो आपके ऊपर ईडी सी बी आई, और उस दबाव में भी नहीं आए हुए तो जेल खाना। अब आज भी है I mean political leader jail पे। तो अब ये ये है उनका मेथड ऑफ ऑपरेशन।
एक अंतिम सवाल, कश्मीर फाइल्स पर आजकल इन दिनों बहुत चर्चा हो रही है, पार्लियामेंट में भी इसकी गूंज कहीं न कहीं होती है, विवाद बहुत गहरा है, कहीं देखा गया तीस साल बाद ये सवाल उठता है, पिक्चर बनती है, लेकिन एक तरफा बताई जाती है। आपका क्या कहना है?
भाई ये बात तो सही है, ये तो तीस साल बाद हुई है बात। और हाल में पिछले दिसंबर में दो महीने पहले एक आरटीआई के जवाब में कश्मीर की पुलिस हेडक्वार्टर बताती है 1990 के बाद जब ये आतंकवादी हमले शुरू हुए तब से लेकर नवासी कश्मीरी पंडितों की मौत हुई, और उसी समय 1635 गैर मतलब बाकी जो दूसरे आस्था में विश्वास रखने वाले उनकी मौत हुई। अगर ये नवासी के बारे में कह रहे हो तो क्या वो इंसान नहीं है? वो 1635 वो भी तो इंसान है ना। उनके उनके जहन में भी अब उनका खून का रंग भी तो लाल ही था ना।
तो तो अब कौन सी फाइल्स उठा के ले आए आप? असलियत तो ये है। अब ये हमारी बात ये है कि जिस दिन से ये बात उठी वहाँ पे उन्नीस नब्बे में, तब से लेकर हमारी पार्टी, हमारा वहाँ पे एक बहुत ही मजबूत प्रवक्ता है, वहाँ पे ये क्या एमएलए था और रहा है, आज भी था ये भंग होने से पहले। उनने सबसे पहले आवाज़ उठाई थी पंडितों की सुरक्षा के लिए और हमने किया भी काम बहुत। तो अब ये आरोप कि भाई बाकी लोग नहीं कर रहे हैं, वो एक ही मात्र लोग कर रहे हैं ये वगैरह, ये पूरी की पूरी प्रचार का एक साजिश है।
2024 का एजेंडा है।
चौबीस या चौबीस या उसके आगे भी मतलब जज्बात के आधार पर राजनीति चलाने में मैं बोला ये ये ज़्यादा दिन चलेगा नहीं,
मीडिया पर कहीं ना कहीं आपकी नाराजगी दिखाई दी, क्यों? आप
क्योंकि भाई ये, ये हम लोग सड़कों पे रहते हैं, हम लड़ते हैं, मार खाते हैं पुलिस से, नज़र नहीं आते मीडिया में, वो है नाराज़गी। और जो लोग कुछ करते नहीं है, हाँ, वो आ जाते हैं मतलब नज़र।
बहुत बहुत शुक्रिया। sitaram yechury येचुरी थे जो हमसे रूबरू हो रहे थे, मीडिया पर थोड़े से नाराज दिखे। हालांकि उन्होंने कहा कि 2024 में रोकने के लिए एक महागठबंधन के जरिए उनका प्रयास करेंगे। कैमरामैन अनुर कापटकर के साथ मुकेश शेड़ाव, Equality News, नागपुर।